नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सभी दोस्तों आप देख पा रहे हैं हमारे सामने हैं 1 प्लस 9 सीरीज का एक और स्मार्टफॉन 1 प्लस 9T ये बॉक्स रेड कलर में है बात करें साइड की तो मैं आपको दिखा दू यहां लिखा हुआ है 1 प्लस 9T वैसे भी OnePlus 90 है तो भारी तो होना ही है तो चलिए दोस्तों unboxing स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हटाते हैं स्मार्टफोन के box का ये cover रखते हैं इसे नीचे box हटाते ही आप देख पा रहे हैं हमें विलता है red color में ये पतला सा LED जिसके उपर OnePlus की branding है आई इसे खोलते हैं आप देख पा रहे हैं कुछ न कुछ तो है अभी रख देते हैं इसे side में बाद में देखेंगे क्या है इसमें ये रहा हमारा smartphone जिसके उपर OnePlus कंपनी का famous slogan लिखा हुआ है never settle अरे यार निकल जा कैसे निकलेगा ये so finally हाँ ये निकल गया है आप देख पा रहे है never settle लिखा हुआ है उपर ये punch hole style में हमें selfie camera मिलता है इसे भी रख देते हैं side में तो आई देखते हैं और क्या है other box content में आप देख पा रहे हैं इसके उपर एक lid है white color की है से हटाते हैं ये रहा हमारा 65 watt का fast charger और white color में अच्छी build quality है जिसकी आप देख पा रहे है medium size में इसे भी रख देते हैं नीचे इसके लावा हमें एक और lid मिलती है इसमें है हमारा USB type C 2.0 cable जिसे मुझे नहीं लगता आपको दिखाने की ज़रूरत है यहां हमने OnePlus 90 smartphone के box को पूरी तरह से unbox कर लिया है आईए अब phone का switch on कर लेते हैं और लेते हैं इसे हाथ में तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं मेरे हाथ में है यह OnePlus 90 का premium looks वाला यह smartphone बात करें इसके display की तो यहां आपको मिल रहा है fluid AMOLED type 6.55 inches का एक display smartphone का resolution है 1080 x 2400 pixels का जहां तक बात है इसके aspect ratio तो as usual 20 is to 9 का ratio मिलता है आपको OnePlus 90 के smartphone में भी अगर मैं आपको उपर से tilt करके दिखा हूँ आप देख पा रहे हैं view कितना अच्छा रहा है इसको कितना अच्छा look दिया गया है designing के मामले में इसके लाँ दोस्तों आपको मिल रहा है smartphone के display में 120 Hz का कमाल का refresh rate जिसके लिए thumbs up तो बनता है so guys overall OnePlus 90 के smartphone का display बहुत ही अच्छा है बहुत ही तगड़ा होने वाला है बस एक ही चीज़ है जो मुझे खटकती है वो है इसका fluid AMOLED display क्योंकि दोस्तों इस price में OnePlus 90 जैसे premium smartphone में Super AMOLED तो सारे expect करते ही है इसके बाद दोस्तों बात करें smartphone के camera की तो यहां आपको मिल रहा है front में 16 MP का camera sensor aperture भी इसका ठीक ठाकी है पर दोस्तों आपको बतादू front camera ने मुझे थोड़ा सा disappointment जरूर किया है क्योंकि यहां 32 MP तो होना ही चाहिए था front में बात करते हैं इसके rear camera की और साथी आपको दिखाता हूँ कुछ picture samples जो की इसके ही camera से लिए गए हैं आपको यहां rear में मिल रहा है quad camera setup 48 प्लस 16 प्लस 5 प्लस 2 MP के sensors के साथ rear में आपको quad camera के अलावा मिल जाती है एक bright LED flash और साथी बात करे features की तो यहां आपको auto flash, auto focus, face detection, touch to focus जैसे कम माल के features मिल जाते हैं जहां तक बात है smartphone के connectivity की तो यहां आपको बता दो सबसे पहले कि यह smartphone होने वाला है एक 5G smartphone इसमें आपको Bluetooth का latest version 5.1 देखने को मिलता है यहां आपको Wi-Fi का support है, hotspot भी है और क्या चाहिए, सो गईस एक पर इसके designing और camera के लिए भी thumbs up दे देते हैं इसके आप दोस्तों अगर अब मैं बात करूँ OnePlus 90 के smartphone के platform की तो बात से काम नहीं चलेगा, आए करते हैं कुछ gaming test तो गईस जहां तक बात है platform की OnePlus 90 कहीं भी पीछे नहीं रहने वाला कि यहां आपको मिल रहा है chipset का माल का, best version, Qualcomm Snapdragon 888 का operating system भी है, इसका latest version, Android version 11, custom UI, oxygen OS से powered है और जहां तक बात है इसके CPU की तो यहां आपको मिल रहा है 2.84 GHz का एक CPU, बात करें इसके GPU की तो Adreno G60 से यह powered है So guys, overall OnePlus 90 का platform बहुत ही जादा solid और जबरदस्थ होने वाला है क्योंकि यहां आपको chipset तो मिले रहा है top notch उसके अलावा आपको यहां CPU, GPU और बाकि सब चीज़ें भी बहुत ही अच्छी मिल रही है So guys, इसका platform जबरदस्थ है, OnePlus 90 में आप heavy gaming कर सकते हैं, heavy multimedia, tasking और RAM से चलेगा इसमें सब कुछ कोई भी problem नहीं होने वाली है, operating system, chipset, सब कुछ सम्माल लेगा इसका जहां तक बात है इसके battery और fast charging की, तो यहां आपको मैंने बताया था, 65W का fast charger मिल रहा है जो कि आपके smartphone की battery, जो कि 4500mAh की है, उसे बहुत ही जल्दी charge कर देगा, 0 to 100% मात करें, OnePlus 90 के smartphone के memory की, तो यहां आपको मिल रहा है RAM 8GB का कम माल का, internal storage की बात करें, तो वो है 128GB storage और हम आपको यह भी बता दे, इसका एकलोता variant यही होने वाला है, 8GB RAM प्लस 128GB ROM आपको अगर मैं स्मार्टफोन का एक minus point बताऊं, तो आपको बता दू, इसमें आपको expandable memory का support नहीं मिलता है यानि आप इसको storage को expand नहीं कर सकते हैं, जो कि एक इसका negative point होने वाला है क्योंकि इसका storage कुछ बहुत जादा नहीं है, 256GB storage नहीं है, इसका 128GB है, तो इन्हें expandable memory का option देना चाहिए था तो गाइस बात करें conclusion की, तो OnePlus 90 smartphone मुझे personally काफी अच्छा लगा, हाँ थोड़ा सा over price जरूर है, क्योंकि इंडिया में से launch करा जाएगा 45,000 rupees के price में और दोस्तो फिर ये भी बात है, इसका platform, camera, designing, सब कुछ बहुत ही जबरदस्त है, तो ये काफी अच्छा smartphone होने वाला है So hey guys, this was the end of today's video, hope you liked it, if yes, don't forget to hit the like button and if you are new to this channel, consider subscribing to us क्योंकि दोस्तो future में भी हम आपके लिए ऐसे ही tech related और gadgets unboxing videos लाते रहेंगे